ओके हेलो एवरीवन, इस चैप्टर पे ना मैं आपको बताता हूँ कि जो रैंडम मॉड्यूल होता है ना उसका देखो बेस्ट एग्जांपल क्या है और कितना मज़ा आने वाला है उसको यूज़ करके। हम क्या करने वाले हैं इस चैप्टर पे कि uh, हम कुछ लिमिटेड नंबर ऑफ वर्ड्स लेंगे, ठीक है, और उसके थ्रू बढ़िया एक स्टोरी क्रिएट करेंगे, वो भी रैंडम मॉड्यूल का यूज़ करके, ठीक है। जब मान लो मैं चाहता हूँ कि आ, मैंने आ, पांच चीज़ें ले ली, चलो मैं इसको इसमें दिखाता हूँ, देखो आपको बहुत मज़ा आने वाला है इसमें, आपको बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट है रैंडम सीखने के लिए। जैसे मान लो मैं ले लेता हूँ ए, ठीक है, बी, सी, डी, ई, ये मैंने ले लिया, ठीक है। अब मैं यहाँ ले लेता हूँ वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है। यहाँ पर ले लेता हूँ मान लो मैं small A, small B, small C, फिर डी, फिर ई, ऐसे ऐसे करके और भी कुछ ले लेता हूँ। यहाँ पे ले लेता हूँ एक्स वाई जेड, है ना, और कुछ भी ले लेता हूँ यहाँ पे एक्स वाई जेड जो भी लेना है। अब रैंडम मॉड्यूल क्या है, मान लो मैं एक स्टोरी बनाता हूँ कि ए, ये सिंपल एक स्टोरी ले लो, जैसे ए वन के पास गया, उसके बाद वो उसने ए को खाया, ए को खाने के बाद वो एक्स के पास चला गया, इस टाइप से कुछ, है ना। अब मैं इसको रैंडम अगर जनरेट करूं तो ये भी हो सकता है ए टू के पास गया, फिर ए के पास गया, इस टाइप से बना सकते हैं ना अपन एक स्टोरी, अलग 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 मॉड्यूल लेके। मतलब ये एक पूरा का पूरा अलग ऑब्जेक्ट हो गया, ये अलग ऑब्जेक्ट हो गया, ये अलग ऑब्जेक्ट हो गया, ये अलग ऑब्जेक्ट हो गया। जैसे अपन रैंडम नंबर जनरेट करते हैं, ठीक है, वैसे ही सबको एक दूसरे से मैच करेंगे और कितने सारे स्टोरीज बनती है देखो मैं आपको दिखाता हूँ रैंडमली। तो अपन क्या करने वाले हैं, कुछ कुछ अपन ऑथर्स लेंगे, कुछ स्टोरी लेंगे, कुछ ऑब्जेक्ट लेंगे, कुछ ऑब्जेक्टिव लेंगे और अलग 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 स्टोरी क्रिएट करेंगे। मतलब जब भी यूज़र आपके पेज में आएगा उसको हर बार एक नए नाम के साथ एक नई स्टोरी दिखेगी रैंडमली। जितने बार विजिट करता है उतने बार नया स्टोरी, नया नाम, नया सब कुछ, सब कुछ नया नया रैंडमली जनरेट होकर ऑटोमेटिक आएगा, आपको कुछ नहीं करना है। ओके, तो ये कैसे होगा इसको देखो मैं आपको दिखाता हूँ। बहुत बढ़िया मीनिंगफुल बनाएंगे, कोई एक्स वाई जेड का अपन कुछ नहीं लेने वाले हैं कि अपन एक्स वाई जेड या कुछ लेंगे, ऐसा कुछ नहीं है, एक बढ़िया से स्टोरी बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले तो क्या करना पड़ेगा, अपने को स्टोरी के कुछ कुछ आइडियाज़ चाहिए, ठीक है। तो मेरे दिमाग में जो रहता है ना मैं उसको डालता जाता हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले तो मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ किसको, रैंडम मॉड्यूल को। ये बहुत प्यारा मॉड्यूल है रैंडम, बहुत काम की चीज़ है, इसको सेव कर देते हैं। और अब एक स्टोरी बनाते हैं। जैसे होता है ना कि एक समय की बात थी, है ना, कुछ साल पहले, इतने साल पहले, तो इस नाम से चलो एक वैन बनाते हैं अपन, वैन नाम का वेरिएबल, और इसके अंदर अपन एक लिस्ट पास करके सारी की सारी स्टोरी देते हैं। सिंगल इन्वर्टेड कॉमा ले लो। अब यहाँ पे लिखो पहला अ फ्यू ईयर एगो, ठीक है। बहुत सिंपल इंग्लिश लिख रहा हूँ ताकि हिंदी वालों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाए।
ठीक है। अब एक ये हो गया, एक अपन लिख सकते हैं यस्टरडे, यस्टरडे मतलब कल, बीता हुआ कल, ठीक है। एक लिख सकते हैं अपन लास्ट नाइट मतलब कल रात को। देखना कितनी प्यारी स्टोरी बनती है, बहुत मज़ा आएगा आपको इस पर। एक अपन कर सकते हैं, कोई डेट दे देते हैं, ऑन, आज कितनी तारीख है, पंद्रह है ना, तो on fifteenth July, on fifteen July ऐसा दे देते हैं। ये चार बन गए ना, चार ही चार रहने देते हैं, ठीक है। अब एक और वेरिएबल लेता हूँ, कौन, जैसे बोलते हैं ना एक कुछ समय की बात, एक समय या ऐसे ले लो कुछ समय पहले राम श्याम जो भी नाम है कुछ वैसा ले लेते हैं। तो अपन यहाँ लेते हैं एक वेरिएबल हु, ठीक है। इस पे मैं करता हूँ पहला अ रैबिट, ऐसे कर देता हूँ। दूसरा कर देता हूँ an elephant, P H A N T, और तीसरा कर देता हूँ चूहा शेर वाली कहानी में चूहा, अ माउस, ठीक है। चौथा यहाँ पे कर दो अ टर्टल कर दो, कछुआ, ठीक है। कछुआ को टर्टल भी बोलते हैं, टॉर्टोइज भी बोलते हैं, ठीक है। अब वो अ कैट, मैं कोई इंग्लिश की क्लास नहीं ले रहा, ये तीन चार अलग अलग हो गए, ठीक है। मतलब ऐसे ले लेगा, देखो a few year ago a rabbit, a elephant, a mouse, a turtle, a cat, ये चार कॉम्बिनेशन तो देखो बन गए आपके सामने यहीं पर, ठीक है। एक और ले लो, अब एक नेम ले लेते हैं, ओके। यहाँ पर मैं किसी का नाम ले लेता हूँ, जैसे कि मैं पहले अपना नाम ले लेता हूँ शरद, ठीक है। फिर दूसरा ले लो आप, एक और नाम ले लो, आप ले लो संजय ले लो, ठीक है। एक और नाम ले लो, आप ले लो धनराज ले लो, मैं अपने, ठीक है। और चौथा नाम ले लो आप पंकज ले लो, और एक दो नाम और ले लेते हैं यार, आ, अपन ले लेते हैं मान लो आ, आ, किसको ले लें, अपन ले लेते हैं कमल ले लेते हैं, ठीक है। ये पांच नाम अपन ने ले लिए। अब एक काम करते हैं, एक और वेरिएबल बनाते हैं अपन, इसका वेरिएबल लेते हैं residence, R E S E D E N C E, ठीक है। रेसिडेंस लेते हैं, रेसिडेंस पे भी अपन यही करते हैं, अपन एक का रेसिडेंस कर देते हैं, मान लो आ, इंडिया कर देते हैं, ठीक है। दूसरा कर देते हैं अपन जर्मनी, तीसरा अपन कर देते हैं फ्रांस, चौथा कर देते हैं कनाडा, और एक और कुछ ले लेते हैं, एक और कंट्री सोचो यार, एक और कंट्री कौन सी पकड़ लें। चाइना वाइना तो मैं जाऊंगा नहीं, मुझे नफ़रत है, तो और कोई भी ले लो यार। <laughs> India, Germany, I N D I, Germany, France, Canada, England, England ले लेते हैं, E N G L A N D, ठीक है। चलो ये पांच कंट्री अपन ने ले ली। अब एक काम करते हैं, कुछ स्टोरी मैं सोच रहा था, अ फ्यू रैबिट नेम, मतलब ये देखो मैं स्टोरी क्रिएट कर रहा हूँ कैसे। A few year ago a rabbit name Sharad lives in India, इस टाइप से कुछ है ना। uh, फिर ही वेंट, इस टाइप से कर देता हूँ, तो वेंट नाम का एक वेरिएबल ले लेता हूँ, वी ई एन टी, ठीक है। और इस पर मैं एक लिस्ट लेता हूँ, इस पर लिखता हूँ सिनेमा लिख देता हूँ, ठीक है। दूसरा कर देता हूँ मैं यहाँ पे यूनिवर्सिटी, और तीसरा कर देते हैं अपन सेमिनार कर देते हैं, एक और कर देते हैं आम, स्कूल कर दो, स्कूल कर दो, एक और ले लो, इसको कर दो आ, होटल कर दो, ठीक। ये बन गया आपका एक। फिर एक और ले लो happened, A P P E N E D, ताकि मीनिंगफुल लगे थोड़ा सा। आप जब भी कोई वेरिएबल लेते हो ना, ये मेरा रिकमेंडेशन है, मीनिंगफुल लिया करो ताकि ना आपको समझ में आ जाए, आपको क्या सबको समझ में आ जाए। तो एक ये ले लेता हूँ, यहाँ पर ले लेता हूँ made a lot of F R I E N D S friends, और यहाँ ले लेता हूँ ईट्स अ पिज़्ज़ा, ठीक है। फिर ले लेता हूँ फाउंड अ की, फिर ले लेता हूँ मैं यहाँ पे मान लो रोट अ बुक, मैं बुक भी लिखता हूँ यार तो वो भी अच्छा है, ठीक है। और लिख देता हूँ solved a M I S T, mystery की स्पेलिंग क्या होती है, M I S T E R Y होती है, ठीक है। सॉल्व्ड हो गया क्या, एस ओ एल यार, सॉल्व्ड अ मिस्ट्री, इस टाइप से अपन ने ले लिया। एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, एक दो तीन चार पाँच, ठीक है, सब ठीक है। अब नीचे आ जाओ और आ, इतना इतना काफ़ी है आपके एग्जाम्पल के लिए, ठीक है। अपन करने क्या वाले, इन सबको रैंडमली जनरेट करेंगे, देखो मीनिंगफुल निकलेगा सब में। ऐसे a few year ago a rabbit name Sharad in India went to cinema and made a lot of friends, ठीक है। देखो कितना बढ़िया एक मीनिंगफुल निकल गया। अब इसमें ले लो, a few year ago an elephant name Sanjay went to Germany sorry resident of Germany went to university and eats a pizza. कितना बढ़िया रैंडम जनरेट हो गया। तो अब इसका एक कोड दे देते हैं अपन कि कैसे होगा ये। प्रिंट कर दो, कॉन्कैटिनेशन का यूज़ करो, बहुत बढ़िया हो जाएगा ये, ठीक है। और यहाँ पे जाओ और यहाँ पे लिखो रैंडम, ओके, डॉट लगाओ। अब देखो यहाँ पे एक ऑप्शन आएगा आपके पास चॉइस, ये आ गया, ये मैंने बताया हुआ है रैंडम मॉड्यूल पे, ठीक है। अब आ जाओ यहाँ पे करो, पहला वाला कौन सा है हमारा, वेन है ना, W H E N, when, ये पहला हो गया। अब इसको कॉन्कैटिनेट करो, कॉन्कैटिनेट करो, एक मिनट, प्लस से कॉन्कैटिनेट कर दिए। उसके बाद आप एक कॉमा दोगे, क्योंकि अ फ्यू ईयर के बाद कॉमा आता है ना, तो बढ़िया सा वैसा बना लो। तो यहाँ पे दे दो एक कॉमा, देन एक स्पेस, कॉमा के बाद स्पेस आता है हमेशा। फिर कॉन्कैटिनेशन का यूज़ करो और यहाँ पे दो रैंडम, और अब इसके अंदर आप पास करो हु, डब्ल्यू एच ओ, ठीक है। ऐसे पास करते करते अब यहाँ पे ये हु हो गया। हु के बाद आप आ जाओ, फिर कॉन्कैटिनेशन का यूज़ करो, आपको कोई कॉमा देने की ज़रूरत नहीं है। अब who few year ago a rabbit, ठीक है, नेम्ड कर देता हूँ, नेम्ड शरद, ऐसे है ना। आ, इसको आपको देना पड़ेगा इस पे नेम्ड, ओके ऐसे। और एक मिनट, यहाँ पर मैंने दे दिया ना, ओके, अंगो रैंडम हूँ नेम्ड, ये अपन कॉन्कैटिनेशन दे रहे हैं, मतलब एक तरह का स्ट्रिंग पास कर रहे हैं। अब वो आ, इसके अंदर हु हो गया ना आपका, अब इसके अंदर आप दे दो यहाँ पे प्लस रैंडम, ठीक है, और इसके अंदर आप पास कर दो कौन सा वाला वेरिएबल, नेम वाला वेरिएबल, ओके, ठीक है। अब यहाँ पे आप आ जाओ, यहाँ पे फिर आप दो यहाँ पे कॉन्कैटिनेशन, अरे यार ये मैंने एंटर दबा दिया, यहाँ पे आप दो कॉन्कैटिनेशन और यहाँ पे एक वेरिएबल पास कर दो, स्पेस देके दैट लिव्ड इन रेसिडेंस वाला आएगा ना नेक्स्ट, फिर स्पेस दे दो, अम, फिर यहाँ पर इसको यूज़ करो, रैंडम यूज़ करो, इसके अंदर आप पास कर दो, अम, यहाँ पे मैंने गलती कर दी है, एक डॉट चॉइस होगा, ओके, और रैंडम डॉट चॉइस, और इसके अंदर आपको देना है that lived in residence, R E S I. थोड़ा सा ध्यान दे के करना इसको, ये है बहुत मज़ेदार चीज़, आप अपने हिसाब से पूरा सेट कर सकते हो। फिर कॉन्कैटिनेशन का यूज़ करो और एक स्ट्रिंग पास करो, कॉमा ले लो, यहाँ पे ले लो वेंट टू द, फिर स्पेस दे दो, एक कॉमा ले लो और कॉन्केटिनेशन का यूज़ करो, रैंडम रैंडम, ओके, और डॉट चॉइस, इसके अंदर अब आप दे दो, ये रेसिडेंस हो गया वेंट, तो डब्ल्यू ई एन टी, फिर कॉन्केटिनेशन का यूज़ करो, प्लस एक स्ट्रिंग पास करना है अपने को, वेंट एंड, क्योंकि cinema, went to cinema and made a lot of friend, ऐसे होगा ना एंड, तो इसलिए मैंने यहाँ एंड दे दिया बीच में। और फिर आ जाओ वापस, फिर एक कॉन्केटिनेशन का यूज़ करो, यहाँ पे आप लो रैंडम डॉट चॉइस, और इसके अंदर क्या करना है अपने को, हैपेंड डालना है ना, तो एच ए पी पी ये आ गया हैपेंड, ठीक है। तो ये मेरा कंप्लीट हो गया, मैंने यहीं तक दिया हुआ है बस। इसको मैं नीचे कर देता हूँ, थोड़ा अलग सेपरेट दिखे। एक बार देख लेते हैं। हाँ रैंडम ये अपन ने ले लिया, स्पेस प्रॉपर दिया है देखो, है ना, दैट लिव्ड इन, तो वो ये बढ़िया हो गया। अब देखो मैं जब जब इसको एग्जीक्यूट करूँगा ना, अलग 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 स्टोरी आएगी देखना आपके पास। देखो एग्जीक्यूट करता हूँ इसको, एरर तो नहीं आना चाहिए क्योंकि मैंने सही सिंटेक्स का यूज़ किया है सब जगह। मैं इसको थोड़ा यहाँ ले आता हूँ, इसको ऊपर ले आता हूँ, देखते हैं पहली स्टोरी क्या रैंडमली जनरेट होती है। टाइप एरर, एक minute, true back most recent call कौन से में, लाइन नंबर इलेवन, इलेवन पे, प्रिंट पे, यहाँ पे क्या आया है, happen type error, module object not callable, module object not callable. हाँ कौन सा ऑब्जेक्ट भाई, random who name, random name, एक मिनट, अपन ने नेम्ड, एक मिनट, नेम्ड, ओके एक मिनट, प्रिंट चॉइस और रैंडम मॉड्यूल। देखो मज़ा आता है ना जब आपके पास ट्रबल शूटिंग का ऑप्शन आता है तो बहुत मज़ा आता है। तो एस लाइन नंबर 11 story print random choice one when, ये ले लिया अपन ने, प्लस रैंडम चॉइस वेंट अपन ने ले लिया, प्लस ये और ये दो मॉड्यूल आ गए, प्लस ओके, तो एक minute, print random choice when, फिर अपन ने दिया कॉन्कैटिनेशन, उसके बाद फिर मैं ले लेता हूँ एक कॉमा, उसके बाद फिर मैं ले लेता हूँ प्लस, देन मैंने लिया रैंडम चॉइस और हु, ठीक है, प्लस मैंने लिया नेम्ड, ओके, प्लस मैं कॉन्केटिनेट किया, रैंडम नेम को लिया, रैंडम चॉइस नेम, ये गलती हुई है, यार मैंने इसको सही किया था ना, फिर भी क्यों ऐसा आया ये? अच्छा सेव नहीं किया था ना मैंने, डॉट चॉइस। देखो ये छोटी छोटी गलतियाँ होती हैं ना, आपको कंफर्म हो जाएगा, ठीक है। मैं भी इंसान हूँ यार, भगवान तो हूँ नहीं। चलो एग्जीक्यूट करो इसको। अब देखो ये देखो पहला वाला आपके पास क्या, एक काम करते हैं इसको पूरा क्लियर करते हैं, ठीक है। मैं फिर से एग्जीक्यूट करता हूँ। देखो कौन सी स्टोरी आती है पहली, देखो ये पहली स्टोरी आई, on 15 July a mouse named, यहाँ देखो स्पेस दे देते हैं अपन, कहाँ गया, व्हेन अ माउस, ठीक है। ये देखो यहाँ पे एक स्पेस आप दे दो, हो गया आपका काम। अब इस इसको एग्जीक्यूट करोगे तो हो जाएगा माउस नेम्ड पंकज, देखो that lived in France, France ले लिया इसने यहाँ से, वी वेंट, ये अच्छा went, sorry went to hotel and solved a mystery, ठीक है। एक ये हो गया स्टोरी। अब कोई दोबारा एग्जीक्यूट करेगा इसको तो देखो, a few year ago an elephant named Pankaj that lived in India went to the university and made a lot of friends, ठीक है। अब फिर से एक रैंडमली जनरेट करते हैं। देखो a few year ago an elephant named Sharad that lived in India went to the university and solve the mystery. आप देख रहे हो कि ये सारी चीज़ों को इसने रैंडमली उठाया है। अब ये कोई चीज़ें रिपीट नहीं होगी, जितना ज़्यादा कॉम्बिनेशन बन पाएगा उतना कॉम्बिनेशन बनेगा। लिस्ट के अंदर आप जितना ज़्यादा वेरिएबल दे दो उतना आपका हो गया। ये आप बाय डिफ़ॉल्ट कर सकते हो, बहुत प्यारी सी चीज़ है ये। जैसे यूज़र को कई बार बहुत सारी चीज़ें रैंडमली जनरेट करके देनी पड़ती है ना, आप यहाँ पे उसको सेट कर दो बस। वन टाइम है ये, एक बार सेट करो, लाइफ टाइम फुर्सत है। एक बार फिर एग्जीक्यूट करते हैं, मज़ा आ रहा देखने में। देखो लास्ट नाइट <laughs> हमने दे दिया था, ठीक है। Last night a turtle named Sharad that lived in India went to the school and wrote a book. Proper space और ये सब का ध्यान देना बस आप। ये देखो यहाँ पे जैसे कॉमा अपन ने दिया है थोड़ा सा प्रॉपर इसको फॉर्मेट करने के लिए, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये क्लियर हो गया होगा। कोड बहुत सिंपल है, रैंडम मॉड्यूल का यूज़ किया है अपन ने। और कोई डाउट होगा तो मुझे मैसेज करना, मैं देखता हूँ क्या कर पाता हूँ, ठीक है। चलो ओके, थैंक यू।